महराश में उधो ठाकरे गवर्मेंट पिछले काफी टाइम से किसी न किसी बिवात से घिरी हुई है लगातार उनके बड़े मंत्रियों और नेताओं के ओपर भरस्टाचार के आरोप लगाया जा रहे हैं वो कई केस में फस भी रहे हैं और उनके ऊपर कारबाई भी चल रही है लेकिन इन्ही सब चीजों के बीच में अभी अभी एक और अप्डेट आ रही है जहां पर बताया जा रहा है कि उधो ठाकरे गवर्मेंट के ऊपर एक और भरस्ताचार का आरोप लगाया जा रहा है और यह जो आरोप लगाया जा रहा है वो क्रीट सौमया के द्वारा लगाया जा रहा है आप सब को बता दूँकि किरिट सोमया जो है वो BJP के एक बड़े politician है और पिछले काफी टाइम से ये जो है उधो ठाकरे government के कई बड़े politician को एक्पोज भी कर चुके हैं ब्रस्टा चार केस में ही अब उनके द्वारा फिर से COVID center को लेकर COVID center में जो घोटाले किये गये हैं उसको पूरा का पूरा सबूत के साथ में महरास government को पूरी तरह से expose करेंगे क्योंकि महरास government ने COVID center को लेकर काफी बड़ा घोटाला किया है और इसमें जो है लोगों को डरा धमका कर काफी लोगों से पैसा भी वसूला जा रहा है इस तरह का आरोब जो है वो क्रीज सोमया के द्व द्वरा लगाया जा रहा है जो कि एक बिजेबी के पॉल्टीसियन है अब देखते हैं जब इनके द्वरा खुलासा किया जाएगा तभी पता चलेगा क्या घोटाला किया गया है महरास government की तौरा लेकिन अभी जो है इनके द्वरा सीधा-सीधा दावा किया रहा है कि महरास government ने covid center को लेकर काफी बड़ा घोटाला किया है जिसको मैं 10 दिन के अंदर अंदर पूरी तरह से expose कर दूँगा और 10 दिन के अंदर अंदर सारे document जो भी इनके खिलाब में evidence है वो भी media के सामने प्रस्तूत करूँगा आपका क्या opinion है क्रीट सोमया के दौरा किये गए इस challenge प